वो जो नर्स है वो पकड़ा गई क्योंकि नकली रेमडेसिविर बेच रही थी। कि रेमडेसिविर का बोल के तुमने ग्लूकोज दे दिया उसको। ये सबसे बड़ा अपराध है क्या? एक चिकित्सक के आदर्श हैं कि वो आपका ट्रीटमेंट प्रॉपरली करे, कि आपके स्वास्थ्य को केंद्र में रख के वो आपसे बात करे। बट आप मुझे बताइए, कई बार क्या होता है, वही इधर ही आइए, इधर इधर इधर, यही लालच। व्यवसायिक वाले में तो लालच ही आता है जनरली, दबाव वबाव जैसा तो यहाँ कुछ है नहीं। लालच। अब लालच के केस में अभी आपने कोरोना काल में देखा सर, एक remdesivir injection, best example sir, best example. आपने कई खबरों में देखा होगा कि वो जो नर्स है वो पकड़ा गई क्योंकि नकली रेमडेसिविर बेच रही थी। कई लोग रेमडेसिविर के नाम पर वो दूसरा पाउडर भर के बेच रहे थे, ग्लूकोज पाउडर भर के बेच रहे थे, और कितने में? तीस तीस हजार में, राइट। तो अब आपकी ज़िम्मेदारी क्या थी कोरोना काल में कि आदमी जिसे रेमडेसिविर की ज़रूरत है उसे वो मिल जाए। तो पहली बात तो जितने में रेमडेसिविर आता था ढाई तीन हजार में, उतने में देना था आपको, पर आपने अपना कमीशन उसमें जोड़ा और ज्यादा में बेचा। एक तो ये मतलब आप कहीं ना कहीं प्रलोभन के चक्कर में विक्षेपित हुए। दूसरा, तीस में भी बेच रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं, पर कम से कम रेमडेसिविर बोल के रेमडेसिविर तो दो। ये सबसे बड़ा अपराध है क्या? डॉक्टर की ज़िम्मेदारी क्या है? चलो आपने पैसा कमाया, बुरी बात नहीं है, कमाओ, कोई दिक्कत नहीं, उसमें दिक्कत नहीं है। दिक्कत क्या है कि रेमडेसिविर का बोल के तुमने ग्लूकोज दे दिया उसको। तो एक डॉक्टर के जीवन के मानक क्या है कि सही दवाई उपलब्ध करा, किसी और का कहे के दूसरी उपलब्ध मत करा। तो क्या आदर्श के अकॉर्डिंग व्यवहार किया? नहीं, बिकॉज़ ऑफ़ प्रलोभन। तो क्या ये सत्यनिष्ठा है? नहीं। तो व्यवसायिक सत्यनिष्ठा भी कब आएगी? जब व्यवसायिक मानक अनुरूप आप व्यवहार करोगे। आप चाहो तो लिख लो सर, कोरोना काल का ये आपको बुकलेट में भी लिख लेना या आप एग्ज़ाम में भी यूज़ कर सकते हो इस वाले एग्जाम्पल को।